ओम स्री गनीश राय नमदूस्तो एश्टू समाधान यूट्योग चैनल में आपका हाड़ दिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 21 अगस्त सौंबार के रासी फल के बारे में कि हादिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनी शर्वयापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए सोमबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पोजेटिव रहने वाला है दोस्तों आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा जरूरी काम बनने से आज आपको लाबदायक अवसरों की प्राप्ति होगी रुकावधन आज आपको वापस मिल सकता है अच्छे खबर मिलने के भी आज आपके लिए अनेको योग बन रहे हैं उच्च पदा दिकारी और बुजोर्ग वर्ग की किर्पा दरश्टी आपके संपन होते हुई आज आपको प्रतित होंगे साथ-शाथ आज आप अपनी कार्रे कुसलता के दम पर कई महत्मपूर्ण कार्रे बहतरिन तरीके से पूर्ण करेंगे जिस से आपको काफी राहत महसूस होगी किसी नज़िदी की रिष्टेदार का घर में आगमन और हास परिय में समय व्यतित होना घर के माहुल को काफी खुसनुमा बना कर रखेगा अपने परिवार में ववस्ता बनाए रखने के लिए जो नियम और काइदे बनाए हैं वो वाके में काबिले तारीफ हैं इससे घर में अनुसासित माहुल रहेगा और बच्च वी अपनी पढ़ाही की और एकागरचित रह पाएंगे आज रोजमरा की जिंदिगी से कुछ हटकर नया करने की सोचें इससे आपकी मानसिक और साररिक ठकान दूर होगी और एक नए उरजा का प्रभाब अपने अंदर आप महसूस करेंगे फाइनेंस से संभंदित महत्वपून निर्णे लेने के लिए आज का दिन आपके लिए बहुती उत्तम है दोस्तो आज का समय आपके लिए कुछ शकार अतमक उपलब दियां लेकर आ सकता है अपने महत्वपून कारर को निवटाने में अपनी आज आप पूरी उरजा लग दिल की अपेक्षा दिमाग से आज आप नर्नेले भावुक्ता में आकर आपके नर्नें गलत हो सकते हैं शेर मार्केट और रिस्क संबंदित कारों में आपके लिए लाबदैक परिस्तितियां आज उधपन हो सकती हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आप के लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तों परीवारिक इस्थितियां आज तनावपूर्ण हो सकती है परीवार में एक दूसरे के साथ तालमेल का आभाव हो सकता है अनावशक बातों को लेकर विवाद उत्पन होने की भी आज संभावना पाई जाती है किसी तरह के मन में भ्रहम उत्पन होने से एक दूसरे के साथ कहा सुनी हो सकती है साथ साथ बच्चों की किसी नकार अत्मक गतिविदी के कारण आप में तनाव और क्रोध जैसी भावना उत्पन हो सकती है परन्तु उनकी गलतियों को दोस्ताना पूर तरीके से ठीक करने की आप कोशिस करें इस से इस्तिती में जल्द ही सुधार आ जाएगा साथ साथ आप किसी पर विश्वास करने से पहले सभी पहलूओ पर अच्छे से विचार अवस्य कर लें आपकी भावुकता और उदारता का लोग आपका फायदा उठा सकते हैं दोस्तों के साथ अधिक मेल मिलाब भी सिर्फ समय की बरवादी ही कराएगा दोस्तों ध्यान रहे कि किसी भी निर्णे को लेने में बहुत अधिक समय लगाना हाथ में आई हुई उपलब्दियों को दूर कर सकता है अपनी बाणी और जिद्धी स्वभाव को नियंत रित रखे मामा पक्ष से किसी प्रकार की गलत फहमी आज उत्पन हो सकती है आपके प्रती दोंदी आपके बारे में आज कुछ अपवा फैलाने की कोशिस कर सकते हैं जिसकी वज़े से पडोसियों दोस्तों के साथ संबंद खराब हो सकते हैं किसी भी परिस्तितियों को सांतिपूर्ण तरीके से समझाएं गुस्सा करना समस्याओं को और बढ़ाएगा इसलिए अपने गुस्से पर थोड़ा सयम रखें साथ ही साथ दोस्तों कोई भी कार्य करने से पहले उस पर गंभीरता से सोच विचार करना आती आवश्चक हैं कोई बाहरी वेक्ती जलन की भावना से आपके उपर बदनामी या आरोप की इस्तिति उत्पन कर सकता हैं साफधान रहीं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तों आज के दिन आपका जीवन साथी आपको हर काम में आपकी मदद देगा और आपकी हर बात को सुनेगा जिससे आपके रिष्टे में शकारतमक बदलाग आएंगी आपके प्रेम जीवन में चली आ रही समस्याएं खुद पे खुद अज समाप्त हो जाएंगी जह दोस्तों जीवन साथी का सकारतमक सयोग आपको आत्म बल और आत्म विश्वास प्रदान करेगा आपसी संबंदों में और अधिक नजदी की आएंगी बच्चों की किरिकारी संबंदित कोई सूचना मिलने से प्रसनता पूर्ण घर में वाता वरन रहेगा प्रेम संबंदों में भी और अधिक गंभीर ताएगी वैवाई संबंद ठीक रहेंगे परिवारिक माहुल खुसनमा रहेगा किसी पुराने मित्र से मिलने से भी सुखद यादें ताज आँगी दोस्तों आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है इस दिन का आपको अवस से ही लाब उठाना चाहिए दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों कारेच्छित्र में आपकी निगरानी अती आवशक है क्योंकि थोड़ी सी भी लापरवाई से महत्पपून ओर्डर आपके हाथ से निकल सकते हैं नोकरी पेसा व्यक्तियों को भी धहरे बनाकर रखना आवशक है क्योंकि उनके ओपर काम का अधिक बोज रहेगा कारेच्छित्र में कुछ नीतियों में परिवर्तन लाने की आपको आवशकता है शहयोगियों और कर्मचारियों की गतिविदियों को नजर अंदाज ना करें आपके पीट पीछे आपको कोई नुक्सान पहुंचाने की कोशिस कर सकता है साजेदारी के व्यवसाय में पार दर्सिता रखना आपके लिए अतियावशक है किसी भी प्रकार के एनेतिक कार्र को करने से बचें क्योंकि इसका दुस्प्रिभाब आपके मान सम्मान पर पड़ सकता है साथ साथ किसी अजनवी के साथ कोई भी डील फाइनल आप ना करें तो आपके लिए बहतर रहेगा दोस्तो साथ साथ कार्र छेत्र में चली आ रही किसी भी प्रकार के दिक्कत को भी सांती पूर तरीके से सुल्जानी की आपको आवशकता है क्योंकि गुस्से और आवेस में आने से परिस्तितियां और बिगड सकती है अधिकारियों से भी बात चीत करते समय मानसिक इस्तिती सामान्य बना कर रखें दोस्तो साथ साथ आज का दिन मार्कटिंग सम्मदित कार रहें और बाहरी गति विडियों में व्यतित होगा नोकरी पेशा व्यक्तियों को भी अपना टारगेट पूरा होने से प्रमोशन मिल सकता है जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको एशिडड़ी और गैस की समस्या उत्पन हो सकती है ऐसे में अपने खानपान में आपको शैयम बना कर रखने की आवशक्ता है दोस्तो साथ साथ अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद भगवान शिव का शक्कर मिले दूद से अभिशेक करें और शाती साथ अपनी मनो काम नए मांगे जा दोस्तो ऐसा करने मात्र शेही भगवान भोलेनात बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिय चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको सीगर ही सुब फलोक की प्राप्ती होंगी और आपकी समस्त मनो काम नए भगवान भोलेनात अवश्य ही पूर्ण करेंगे दोस्तो आप इस प्रकार इस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही विशेस लाब प्राप्त होगा दोस्तों बगवान बहुलेनात का सिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जे बहुलेनात तवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद